Monoclonal Antibodies के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि अभी तक हमने तीन बार देख लिया कि वहाँ एक जो शुरू में हमने एडजू एडीसी पढ़ा उसमें भी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी आए, उसके पहले हमने एब्जाइम पढ़ा उसमें भी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी आए। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी होते क्या हैं, तो देख लो, एंटीबॉडी और एंजाइम, एंटीबॉडी और एंटीजन इतना समझते हो। एंटीबॉडी क्या होता है, एंटीजन क्या होता है। एंटीजन कुछ भी हो सकता है, ये कोई भी पैथोजन जो है वो एंटीजन हो सकता है, या कोई भी फॉरेन पार्टिकल जो हमारी बॉडी में आता है वो क्या हो सकता है, एंटीजन हो सकता है। तो ये जो फॉरेन पार्टिकल है या जो पैथोजन है जब हमारी बॉडी में जाता है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, एंटीजन बोल रहे हैं। कि जब हमारी बॉडी में जाता है तो हमारी बॉडी का जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो इसके अगेंस्ट इसको ऑप्सनाइज करने के लिए बहुत सारे क्या करता है, एंटीबॉडी जनरेट करता है। ठीक, तो ऑप्सनाइजेशन क्या है, जैसे ये वायरस है, है ना, ये फॉरेन पार्टिकल है, बॉडी के अंदर गया तो बॉडी ने बहुत सारे एंटीबॉडीज जनरेट किए। अब ये एंटीबॉडी इसके बहुत सारे एपिटोप्स होंगे, उससे जाके बाइंड होंगे। अब एपिटोप क्या होते हैं, जैसे कोई बैक्टीरिया है, है ना, बैक्टीरिया का सेल सरफेस, बैक्टीरिया हमारे लिए क्या है, पैथोजन है, एंटीजन है। अब इसके सरफेस पे बहुत सारे ऐसे रिसेप्टर होंगे जिनको एंटीबॉडी आइडेंटिफाई कर सकता है, ठीक है, आइडेंटिफाई करके बाइंड कर सकता है। तो इस पैथोजन या एंटीजन के सरफेस पे बहुत सारे ऐसे रिसेप्टर होंगे जिन पे जाके एंटीबॉडी क्या कर सकता है, बाइंड कर सकता है। इसको हम क्या बोलेंगे, एपिटोप बोलेंगे। तो किसी बैक्टीरिया के पास बहुत सारे तरह के एपिटोप हो सकते हैं, किसी भी पैथोजन के पास अलग-अलग कई तरह के एपिटोप हो सकते हैं। ठीक, समझ लो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये मैंने नेमिंग कर दी कि ये सिक्स टाइप के एपिटोप जो हैं वो एक किसी एंटीजन के पास हैं। ठीक, अब क्या होगा कि जब ये एंटीजन किसी एनिमल में इंजेक्ट किया जाएगा, ये एंटीजन किसी एनिमल में इंजेक्ट किया जाएगा तो उसका एंटीसीरा जो बनेगा उसमें बहुत सारे एंटीबॉडीज बनेंगे। कुछ एपिटोप वन पे बाइंड करेंगे, कुछ एपिटोप टू पे बाइंड करेंगे, कुछ थ्री पे, कुछ फोर पे, कुछ फाइव पे, कुछ सिक्स पे।
तो मतलब उस एंटीसीरा में बहुत सारे एपिटोप्स, बहुत सारे एंटीबॉडीज होंगे जो अलग-अलग एपिटोप पे बाइंड करेंगे, तो इसको हम क्या बोल देंगे, पॉलीक्लोनल एंटीबॉडी। मतलब कि हर तरह की एंटीबॉडी यहाँ पे अलग-अलग एपिटोप से बाइंड करने के लिए प्रेजेंट है, ठीक। लेकिन अगर क्या हो कि एक ये जो एंटीजन है इसका टू नंबर वाला एपिटोप हमने लिया और इसको इसके अगेंस्ट जो है इसको किसी एनिमल में इंजेक्ट कराया इस पर्टिकुलर एपिटोप को, और उसके अगेंस्ट हमने क्या जनरेट कर ली, एंटीबॉडी। अब वो एंटीबॉडी जो है वो हमेशा किसको रिकॉग्नाइज करेगा, टू को ही रिकॉग्नाइज करेगा, है ना। तो ये पर्टिकुलरली इसके लिए क्या हो गया, मोनोक्लोनल हो गया, एक ही तरह का स्पेसिफिक एंटीबॉडी हो गया। मोनोक्लोनल क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये एक ही बी टाइप के सेल, एक ही तरह के सेल के बार बार क्लोनिंग से, मतलब बार बार उसी सेल से डेराइव होती रहती हैं, तो इसलिए बोलते हैं हम इसको मोनोक्लोनल, ठीक। और ये हाईली स्पेसिफिक होते हैं किसी एक सिंगल टाइप के एपिटोप को आइडेंटिफाई करने के लिए, और हाई एफिनिटी से बाइंड होते हैं। हाई एफिनिटी बोले तो बहुत स्ट्रांगली तरीके से बाइंड होते हैं उससे। इतना समझ में आया? एंटीजन एंटीबॉडी समझ में आ गई? तो हम देखते हैं कि मोनोक्लोनल एंटीबॉडी क्या होते हैं। तो इनके पास क्या होंगे, जितने भी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, जैसे हमने बोला कि एपिटोप टू को हमने इंट्रोड्यूस करा दिया किसी एनिमल में, तो अब जो एंटीसीरा होगा उसमें सिर्फ ऐसे ही एंटीबॉडी आएंगे जो किसको आइडेंटिफाई करेंगे, एपिटोप टू को। तो ये एक ही तरह के, एक ही तरह के एंटीजन से बाइंड करने की, एक ही साइड से बाइंड करने का, आइडेंटिकल साइड से जितने भी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगे वो सिर्फ एक ही तरीके के एपिटोप से बाइंड रख करने की एबिलिटी रखते हैं। तो ये क्या होता है, इनका, इन जितने भी एंटीबॉडीज होते हैं उनका आइडेंटिकल एंटीजन बाइंडिंग साइट होगा, मतलब वो सारे जितने प्रोड्यूस होंगे वो सब टू से बाइंड करेंगे तो सब टू से ही बाइंड करेंगे, कोई तीसरे चौथे से जाके बाइंड नहीं करने वाला। इतना समझ में आया? मतलब उनका जो एपिटोप होता है वो स्पेसिफिक होता है। तो bind, they all bind to the same epitope with the same affinity, ठीक। और वो सारे किसी एक पर्टिकुलर एंटीबॉडी क्लास से ही बिलोंग करेंगे, ठीक। अब कैसे बनता है ये बात करते हैं। तो किसी एक टाइप के सेल से ही बनता है, सिंगल पेरेंटल सेल से, टाइप सेल से बनता है, इसलिए इसको हम क्लोनल, मोनोक्लोनल बोलते हैं, ठीक। तो जनरली ये प्लाज्मा सेल्स बी सेल्स से प्रोड्यूस होते हैं। क्या किया जाता है, plasma cell B cell secreting जो भी सेल्स होते हैं उनको माइलोमा सेल से फ्यूज किया जाता है, फ्यूजन किया जाता है, दो सेल्स का फ्यूजन किया जाता है। फ्यूजन के बाद उनको कल्चर करते हैं और फिर क्या, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनती है। इसको हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। अब ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करने की जो टेक्नोलॉजी होती है उसको हम बोलते हैं हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी। हाइब्रिडोमा क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक तो माइलोमा सेल है, एक प्लाज्मा सेल है और दोनों की हाइब्रिड बन रही है, तो उसको बोलते हैं हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी। तो ये हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी काय के लिए है? ये है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करने की टेक्नोलॉजी है। इसमें जनरली क्या करते हैं, हाइब्रिड सेल्स क्रिएट करते हैं, किसके साथ, बी सेल्स और माइलोमा सेल्स को फ्यूज करके, ठीक। अब देखो मोनो, मैंने क्या बोला, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी प्रोड्यूस करने का तरीका होता है, तो कैसे करते हैं? तो मैंने क्या बोला, एक सिंगल टाइप का एपिटोप लेंगे, है ना। जैसे मैंने शुरू के एग्जांपल में क्या लिया था, एपिटोप टू लिया था कि ये जो है ये हमारा बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया है, और इस बैक्टीरिया से ये एक एपिटोप है पर्टिकुलर जिसके अगेंस्ट हमको क्या बनाना है, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी। जैसे अगर ये एचआईवी हो, ठीक, तो एचआईवी के लिए क्या हो जाएगा, जीपी, मैंने क्या बताया था, इनके स्पाइक्स पे क्या होगा, जीपी वन ट्वेंटी और जीपी फोर्टी वन, ऐसे करके होते हैं ना, स्पाइक्स प्रोटीन्स होते हैं। तो सपोज अगर मैं जीपी वन ट्वेंटी को टारगेट कर रही हूँ, जीपी वन ट्वेंटी के लिए मुझे एंटीबॉडी, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनानी है, तो मैं जीपी वन ट्वेंटी को क्या करूंगी, इंट्रोड्यूस करूंगी किसी सेल में। तो ये जीपी वन ट्वेंटी क्या हो गया हमारे लिए, क्या हुआ, एपिटोप हुआ, हुआ ना, तो ये एपिटोप हो गया। अब इसको लेके हम क्या करेंगे, किसी माइस के या फिर कोई भी एनिमल जिससे हमको एंटीसीरा लेना है, उस एनिमल में ये स्पेसिफिक एंटीजन जो है इंट्रोड्यूस कर देंगे। जैसे हमने यहाँ पे अगर वायरस का केस लिया तो जीपी वन ट्वेंटी हमने इंट्रोड्यूस कर दिया, ठीक। तो अब जो एंटीबॉडी बनेंगे स्प्लिन में वो किसके अगेंस्ट बनेंगे, जीपी वन ट्वेंटी या एपिटोप टू के अगेंस्ट बनेंगे, ठीक। अब हम क्या करते हैं, उस एनिमल के स्प्लिन को आइसोलेट कर लेते हैं। स्प्लिन जो है ऑर्गन, उसको आइसोलेट कर लेंगे। उस स्प्लिन से फिर हम बी सेल्स को आइसोलेट करते हैं, बी सेल या बोल प्लाज्मा सेल्स को आइसोलेट करते हैं, ठीक।
उसके बाद हम myeloma tumour cells, myeloma tumour cells से हम सेल्स ले लेंगे। अब हमारे पास बी सेल्स भी हैं और ट्यूमर सेल्स भी हैं, इनका फ्यूजन करेंगे और फर्दर एनिमल टिश्यू कल्चर करते हैं, ठीक, इनका टिश्यू कल्चर करते हैं तो हमें मिलेंगे हाइब्रिडोमा सेल्स मिलेंगे, ठीक, हाइब्रिडोमा सेल्स मिलेंगे। लेकिन क्या चांसेस है कि ये हाइब्रिडोमा जितने सेल्स मिलेंगे वो सब हाइब्रिड ही मिलेंगे? चांसेस हैं क्या? देखो प्लाज्मा सेल, अब देखो फ्यूजन कराने के लिए पॉलीएथेनॉल ग्लाइकॉल यूज होता है, पेग यूज होता है हमेशा, जब भी आप, अ, दो सेल्स का फ्यूजन पढ़ोगे तो ये पेग का यूज होता है। तो प्लाज्मा को हम किसमें फ्यूज कर रहे हैं? माइलोमा सेल में फ्यूज कर रहे हैं। तो चांसेस हैं क्या कि हंड्रेड परसेंट फ्यूजन हो जाएगा, प्लाज्मा माइलोमा का फ्यूजन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, सारे के सारे, सारे सेल्स जो होंगे वो फ्यूज हो जाएँगे, ऐसा है क्या? सारे सेल फ्यूज हो जाएँगे? नहीं होंगे, सारे सेल नहीं फ्यूज होंगे। जो सेल फ्यूज हो जाएँगे वो बन जाएँगे हाइब्रिडोमा सेल्स, ठीक, जो आगे जाके काम आएँगे। हाइब्रिडोमा सेल्स जो होंगे आगे जाके मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनाने के काम आएँगे। लेकिन जो सेल्स फ्यूज नहीं होंगे, हो सकता है कि प्लाज्मा किसी से फ्यूज ही नहीं हुआ हो, सिर्फ प्लाज्मा का प्लाज्मा रह गया हो, अनफ्यूज प्लाज्मा। हो सकता है माइलोमा किसी से फ्यूज ही नहीं हुआ हो, अनफ्यूज माइलोमा रह गया हो, या हो सकता है दो प्लाज्मा सेल फ्यूज हो गए हो, ये भी तो चांसेस हैं कि दो प्लाज्मा सेल आपस में फ्यूज हो गए हों। ये भी तो हो सकता है कि दो प्लाज्मा सेल फ्यूज हो गए हों आपस में, या हो सकता है कि दो माइलोमा सेल आपस में फ्यूज हो गए हों, हो सकता है ना, जरूरी थोड़ी है कि सारे सारे सेल मिलके हाइब्रिडोमा ही बना देंगे, नहीं बनाएँगे। तो अब जब इतने सारे सेल्स हैं, मान लो कि तुमने हंड्रेड, अ, प्लाज्मा सेल लिए, हंड्रेड माइलोमा सेल लिए, दोनों को फ्यूज कराया, टोटल सेल काउंट कितने हैं? टू हंड्रेड सेल काउंट्स हैं। अब इसमें सारे के सारे जरूरी थोड़ी हैं कि सारे फ्यूज हो गए होंगे। सपोज पचास जो है वो हाइब्रिडोमा बनाए होंगे, पच्चीस ये बना ले रहे हैं, पच्चीस ये बना ले रहे हैं, ठीक।
ये बना रहे हैं, ये 75 हो गए। तो इस तरह से ये हो सकता है कि कुछ दो प्लाज्मा फ्यूज हुए हों, दो माइलोमा फ्यूज हुए हों, हो सकता है 50 हाइब्रिडोमा बने हो। तो अब इतने सारे सेल्स में आप कैसे पहचानोगे कि वो हाइब्रिडोमा सेल कौन है जिसमें प्लाज्मा और माइलोमा दोनों फ्यूज हुए हों एग्जैक्टली। उसको फ्यूजन को, हाइब्रिडोमा सेल्स को सेलेक्ट करने का तरीका क्या है, ये कैसे होगा? किसी को आइडिया है? किसी को आइडिया है हाइब्रिडोमा सेल्स को कैसे सेलेक्ट करेंगे कि कौन से जो हैं वो फ्यूज हो चुके हैं? माइलोमा हाइब्रिडोमा सेल्स जो होते हैं उनको सेलेक्ट करने की टेक्नोलॉजी जो है उसको हम बोलते हैं हैट सिलेक्शन। क्या बोलते हैं? Hat selection. तो इसमें इसका नाम हैट सिलेक्शन, हैट क्यों रखा गया? क्योंकि ये हैट मीडिया में सेलेक्ट किए जाते हैं, ठीक। ये जो भी फ्यूजन फ्यूजन वाला मामला होता है वो किसमें करते हैं? हैट मीडिया में करते हैं। तो हैट मीडिया क्या है? हैट मीडिया जो है वो टिश्यू कल्चर में यूज होता है और ये एक तरह से जब हम मीडिया में प्रोवाइड करते हैं हैट, तो ये न्यूक्लिक एसिड बायोसिंथेसिस के लिए ए, एक सोर्स देते हैं। जो भी सेल्स होता है उनको हम सोर्स देते हैं कि लो ये ये चीजें लो और न्यूक्लिक एसिड का सिंथेसिस कर लो, ठीक। तो हैट मीडिया में होता क्या है? हैट मीडिया में तीन चीजें होती हैं। पहला होता है हाइपोजेंथिन, दूसरा होता है अमाइनोप्टेरिन और तीसरा होता है थाइमिडीन। तो ये तीन चीजों से मिलके हैट मीडिया बना होता है। क्या क्या होता है? हाइपोजेंथिन, अमाइनोप्टेरिन एंड थाइमिडीन, ठीक। तो इनको हम बोलते हैं हैट मीडिया। इन तीनों चीजों को मीडिया में देते हैं। हाइपोजेंथिन, अमाइनोप्टेरिन और थाइमिडीन को क्यों देते हैं कि सेल्स लो भाई, न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस कर लो। जैसे तुम्हें भूख लगी होगी या सोचो या प्लांट है, है ना, प्लांट को फोटोसिंथेसिस कराना है तो आप क्या देते हो? बाहर से कार्बन डाइऑक्साइड देते हो, वाटर देते हो, ठीक, और बोलते हो कि लो भाई कर लो फोटोसिंथेसिस, बना लो अपना खाना। तो वैसे ही अगर सेल को न्यूक्लिक एसिड बायोसिंथेसिस करना है तो हम मीडिया में क्या देते हैं? हैट मीडिया देते हैं। किस पर्पज से देते हैं? ताकि वो अपना न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस कर पाए, ठीक। तो हैट देते हैं हम। अब हमारे जो जो भी ये सेल्स होते हैं उन सेल्स में एक एंजाइम होता है हाइपोजेंथिन गुआनिन फॉस्फोराइबोसिल ट्रांसफरेज, शॉर्ट में इसको बोलते हैं H P, H G P R T. क्या बोलते हैं? H G P R T, hypoxanthine guanine phosphoribosyl transferase. ठीक, पहले इतनी कहानी समझ में आ गई कि हेट मीडिया क्या होता है और क्यों देते हैं सेल में। न्यूक्लिक एसिड बायोसिंथेसिस के लिए ये सोर्स होता है और मीडिया में ऐड करते हैं हाइपोजेंथिन, अमाइनोप्टेरिन और थाइमिडिन। अब सेल्स के पास जो होता है, कुछ सेल्स के पास ये एंजाइम होते हैं, कुछ सेल्स के पास ये एंजाइम नहीं होते हैं। कौन से enzyme? Hypoxanthine guanine phosphoribosyl transferase, short में बोलते हैं एच जी पी आर टी। ठीक, तो अब हेड मीडिया के दो कंपोनेंट मैंने बताए थे, वन वाला और थ्री वाला, हाइपोजेंथिन एंड थाइमिडिन। ये दोनों आपस में मिलके न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? एच जी पी आर टी और थाइमिडिन काइनेज एंजाइम के प्रेजेंस में। मतलब अगर इन दोनों कंपोनेंट हाइपोजेंथिन और थाइमिडिन से किसी सेल को क्या बनाना है, न्यूक्लिक एसिड बनाना है, न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस करना है, तो उसको एक चीज क्या चाहिए, जरूरी क्या चाहिए, एच जी पी आर टी चाहिए, ठीक, और थाइमिडिन काइनेज चाहिए। और कौन से पाथवे में ये करेगा? ये हमेशा साल्वेज पाथवे में यूज होगा। ये H G P R T enzyme जो है साल्वेज पाथवे में वो यूज होगा। आप जानते हो न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस के दो पाथवे होते हैं, एक डिनोवो पाथवे होता है, एक साल्वेज पाथवे होता है। ठीक, तो जिन जिन सेल्स में H G P R T enzyme absent होगा उसमें डी नोवो पाथवे तो चलेगा नहीं, है ना, क्योंकि H G P R T absent है, सॉरी H G P R T absent है तो साल्वेज पाथवे चलेगा नहीं, डी नोवो ही चलेगा। ठीक, डी नोवो से ही न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस होगी, साल्वेज से तो होगी नहीं। तो एच जी पी आर टी के प्रेजेंस में साल्वेज पाथवे में क्या होता है, हाइपोजेंथिन और थाइमिडिन मिलकर न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस करते हैं। इतनी बात समझ में आ गई। अब जो तीसरा कंपोनेंट हेट मीडिया में दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है अमाइनोप्टेरिन। अमाइनोप्टेरिन का काम होता है डी नोवो पाथवे को ब्लॉक कर देना। ठीक, डी नोवो पाथवे को ब्लॉक कर देना। फंक्शन एक एक के याद करते जाओ कि एच जी पी आर टी का क्या काम है, अमाइनोप्टेरिन का क्या काम है, थाइमिडिन का क्या काम है, हाइपोजेंथिन का क्या काम है, इतना याद करते जाओ।
तो हमने देखा कि हाइपोजे हैट मीडिया का पहल, जो पहला और तीसरा कंपोनेंट जो है हाइपोजेंथिन थाइमिडीन, वो न्यूक्लिक एसिड बायोसिंथेसिस कर रहा है साल्वेज पाथवे की हेल्प से, और उसमें क्या इन्वॉल्व है, एचजीपीआरटी एंजाइम और टीके थाइमिडीन काइनेज इन्वॉल्व है। दूसरा कंपोनेंट जो अमाइनोप्टेरिन है वो डी नोवो पाथवे को ब्लॉक कर रहा है। ठीक, इतना देख लिया। अब हम अपने सेल्स पे आ जाते हैं, जो हमारे सेल्स हैं उनकी क्वालिटी भी देख लेते हैं कि जो दोनों सेल्स हैं उनमें क्या-क्या क्वालिटीज हैं। पहला सेल है माइलोमा सेल, उसके बारे में देखते हैं। माइलोमा सेल जो है इमॉर्टल सेल बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें इनडेफिनेट डिवीजन की कैपेबिलिटी होती है, इनडेफिनेट टाइम तक ये डिवाइड हो सकते हैं, इमॉर्टल सेल्स हैं। ठीक, माइलोमा सेल की क्वालिटी क्या है, इमॉर्टल है ये। ठीक, दूसरी क्वालिटी क्या है कि ये एचजीपीआरटी निगेटिव है, मतलब ये इनके पास क्या है, एचजीपीआरटी एंजाइम है ही नहीं, है ना, एचजीपीआरटी एंजाइम नहीं है, इनके पास क्या है, एचजीपीआरटी एंजाइम नहीं है। अब नहीं है एचजीपीआरटी एंजाइम तो ये क्या साल्वेज पाथवे यूज करेंगे बायोसिंथेसिस के लिए? बोलो, सैल्वेज पाथवे यूज कर पाएंगे क्या माइलोमा सेल्स? इनके पास एचजीपीआरटी नहीं है तो क्या हैट मीडिया देंगे अगर हम इनको इन विट्रो कल्चर कंडीशन में, in vitro culture condition myeloma cells का कर रहे हैं, और अगर हमने हैट मीडिया दे दिया तो इनके पास एचजीपीआरटी जो है वो नहीं है, तो नहीं है तो क्या ये सैल्वेज पाथवे को कंप्लीट कर पाएंगे, बायोसिंथेसिस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। सैल्वेज भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि एचजीपीआरटी नहीं है। और अमाइनोप्टेरिन हमने और दे दिया, ठीक, अमाइनोप्टेरिन और दे दिया, अमाइनोप्टेरिन ने डी नोवो भी रोक दिया, सैल्वेज तो करने के काबिल नहीं थे, और जो डी नोवो था वो भी बंद हो गया। तो टोटली क्या होगा, न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस हो पाएगी? नहीं हो पाएगी। तो ऐसे सेल्स जो हैं वो कल्चर में डाई हो जाए, मर जाएंगे। अगर हैट मीडिया दे दिया, इन विट्रो कल्चर कर रहे हैं हम माइलोमा सेल्स का, ठीक, इन विट्रो कल्चर कर रहे हैं माइलोमा सेल का, और अगर हमने हैट मीडिया दे दिया तो अमाइनोप्टेरिन डी नोवो को ब्लॉक करेगी करेगी, साल्वेज पाथवे तो ये चला नहीं पाएंगे, तो माइलोमा सेल्स क्या हो जाएंगे, कल्चर में डेड होने की एबिलिटी रखते हैं, है ना। इतना समझ में आया माइलोमा के बारे में?
अब देखो प्लाज्मा सेल के कुछ कैरेक्टर्स देख लेते हैं। प्लाज्मा सेल्स के साथ क्या है, ये मॉर्टल है, मतलब इनकी लाइफ स्पान का क्या है, शॉर्ट है। कुछ दिन के कल्चर के बाद ये क्या होंगे, डेड हो जाएंगे। इनकी लाइफ स्पैन क्या है, शॉर्ट है, शॉर्ट लाइफ स्पैन है। जबकि उल्टा इसके पास क्या था, माइलोमा के पास बहुत सारा, देखो एक दूसरे से ऑपोजिट कैरेक्टर हैं दोनों के पास, ठीक, और इसीलिए बोलते हैं अपोजिट अट्रैक्ट, और अपोजिट अट्रैक्ट कर रहा है तभी तो फ्यूजन हो रहा है, है ना। तो माइलोमा सेल्स के पास इमॉर्टलिटी है, जबकि इसके पास क्या है, ये मॉर्टल है, मॉर्टल सेल्स हैं। प्लाज्मा सेल्स के पास एचजीपीआरटी प्रेजेंट है और इनके पास क्या है, एब्सेंट है, है ना। माइलोमा के पास एब्सेंट है लेकिन प्लाज्मा के पास प्रेजेंट है, तो इनके पास है एचजीपीआरटी एंजाइम। अब इनके पास अगर एचजीपीआरटी एंजाइम है और इनको हैट मीडिया में इन विट्रो कल्चर कर रहे हैं हम इनका, तो क्या अमाइनोप्टेरिन इनका डी नोवो ब्लॉक कर देगी, ऑब्वियसली इनका डी नोवो अमाइनोप्टेरिन ब्लॉक कर देगी। लेकिन इनके पास एक और चीज है, क्या है, एचजीपीआरटी है, नया वेपन है इनके पास एचजीपीआरटी, उसको यूज करके ये साल्वेज पाथवे यूज करेंगे और साल्वेज पाथवे से ये अपना क्या कर लेंगे, हाइपोजेंथिन और थाइमिडिन से ये अपना न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस कर लेंगे और कल्चर में सरवाइव कर जाएंगे। इतना समझ में आया? मतलब इनमें साल्वेज पाथवे काम करेगा, क्यों? क्योंकि इनके पास एचजीपीआरटी है। इतना समझ में आ गया? अब देखो क्या होता है, हैट मीडिया है, उसी में प्लाज्मा सेल है, माइलोमा सेल है, ठीक है। फ्यूज सेल ही सिर्फ सरवाइव करेंगे, इसकी कैसे गारंटी होगी, फ्यूज सेल ही सरवाइव कर पाएंगी, यही चीज हम यहाँ पे देखेंगे। हमने देखा कि दो पाथवे हैं न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस के, एक डिनोवो है, एक साल्वेज है, ठीक। अमाइनोप्टेरिन हैट मीडिया में जब हम इनको रख रहे हैं, माइलोमा सेल को हैट मीडिया में रख रहे हैं, तो हैट मीडिया के पास क्या है, अमाइनोप्टेरिन है। अमाइनोप्टेरिन किसको ब्लॉक कर रहा है, डीनोवो को ब्लॉक कर रहा है, ठीक। डीनोवो ब्लॉक हो रहा है तो protein synthesis, sorry nucleotide synthesis यहाँ पे कंप्लीटली बैन हो जा रहा है, बंद हो जा रहा है, ठीक। अब सैल्वेज के साथ भी देख लेते हैं। सैल्वेज के केस में क्या है, इनके पास एचजीपीआरटी एंजाइम ही नहीं है। जब एचजीपीआरटी एंजाइम नहीं है तो सैल्वेज पाथवे ही नहीं पॉसिबल है, सैल्वेज पाथवे भी नहीं पॉसिबल है, मतलब कोई न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस नहीं होगा, ठीक, कोई न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस नहीं होगा। मतलब माइलोमा सेल केस में दोनों पाथवे क्या हो जा रहे हैं, ब्लॉक हो जा रहे हैं, ठीक।
प्लाज्मा सेल्स के केस में क्या है, इनके पास डी नोवो साल्वेज दोनों हैं। अमाइनोप्टेरिन हैट मीडिया में देने पे, अमाइनोप्टेरिन देने पे ये डी नोवो ब्लॉक कर दे रही है, डी नोवो ब्लॉक हो गया आपका, ठीक। लेकिन साल्वेज के पास सेल्वेज पाथवे फॉलो होगा, कैसे होगा? बी सेल्स के पास या प्लाज्मा सेल्स के पास क्या है, H G P R T enzyme है, है। अब ये क्या बनाएंगे, ये साल्वेज पाथवे से अपना न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस कर पाएंगे, मतलब पॉसिबल है, ठीक। तो ओनली वो सेल्स जिनमें माइलोमा और ये फ्यूज हुए होंगे, माइलोमा और प्लाज्मा सेल फ्यूज हुए होंगे, वो ही तो सरवाइव कर पाएंगे। कैसे? देखो, जो जो सिर्फ माइलोमा सेल होंगे, है ना। अब इस पुराने स्लाइड पे वापस से आ जाओ। अब देखो ध्यान से देखना, ये फ्यूज प्लाज्मा सेल है, है ना, फ्यूज प्लाज्मा सेल है, तो इसको हमने हैट मीडिया दिया तो ये सरवाइव कर पाएगा क्या? सरवाइव कर पाएगा? अगर दो प्लाज्मा सेल आपस में फ्यूज हुए हैं तो सरवाइव करेगा क्या? डी नोवो सॉल्वेज क्यों ब्लॉक हुए? वापस से देखो, सुनो, सॉल्वेज क्यों ब्लॉक हुआ? क्योंकि वहां पे H G P R T enzyme present नहीं थी साल्वेज पाथवे को कैरी ऑन करने के लिए। डी नोवो क्यों ब्लॉक हुआ? डी नोवो अमाइनोप्टेरिन के प्रेजेंस में ब्लॉक हुआ। अमाइनोप्टेरिन ने क्या किया, इनहिबिट कर दिया डी नोवो पाथवे को, ठीक। अब देखो, फ्यू दो प्लाज्मा सेल फ्यूज हुए हैं, अगर इन केस देखो दो प्लाज्मा सेल आपस में फ्यूज हो गए हैं तो हेड मीडिया में ये सरवाइव करेंगे क्या? नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इनमें एक क्वालिटी है मॉर्टेलिटी की, तो बहुत ज्यादा दिन तक ये सरवाइव नहीं कर पाएंगे। तो एज अ Monoclonal Antibody हमको क्या चाहिए होगा कि वो आ, उनकी मोर्टेलिटी मोर्टेलिटी नहीं हो, इमॉर्टल हो, है ना, हमको ये क्वालिटी चाहिए होगी। लेकिन फ्यूज प्लाज्मा, दो प्लाज्मा अगर फ्यूज हो रहे हैं तो दोनों का लाइफ स्पैन क्या है, छोटा है, दोनों का लाइफ स्पैन छोटा है, तो ये कल्चर में ज्यादा दिन तक सरवाइव करेंगे क्या? करेंगे क्या? नहीं सरवाइव करेंगे, यानी कि ये डेड हो जाएंगे, ठीक, हेड मीडिया में ये डेड हो जाएंगे। अब अगर दो माइलोमा सेल्स फ्यूज हुए हैं आपस में तो ये क्या हेड मीडिया में सरवाइव करेंगे?
दो माइलोमा सेल अगर फ्यूज हुए हैं तो ये क्या हेट मीडियम सरवाइव करेंगे? अगर नहीं करेंगे तो क्यों नहीं करेंगे बताओ जल्दी। फ्यूज माइलोमा सेल क्यों नहीं सरवाइव करेंगे? हाँ, बिकॉज नो एचजीपीआरटी, ठीक, कोई एचजीपीआरटी नहीं है, कोई बायोसिंथेसिस नहीं होगा, न्यूक्लियोटाइड बायोसिंथेसिस नहीं होगा, नहीं होगा तो सर्वाइवल का चांस ही नहीं बनता। अभी फिर वापस से बात करते हैं कि अगर कोई ऐसा माइलोमा सेल जो दूसरे माइलोमा से फ्यूज ही नहीं हुआ हो, सिर्फ माइलोमा रहा हो, तो वो क्या हेट मीडियम सर्वाइव करेगा? बताओ। अनफ्यूज माइलोमा सेल क्या सर्वाइव करेंगे? नहीं करेंगे, ठीक, तो ये भी सर्वाइव नहीं कर रहे हैं। अनफ्यूज प्लाज्मा सेल क्या सर्वाइव करेंगे हेट मीडियम में? प्लाज्मा सेल के केस में बताओ, अनफ्यूज प्लाज्मा सेल क्या सर्वाइव कर पाएंगे? सर्वाइवल तो होगा पर लाइफ स्पैन शॉर्ट होगी, लाइफ स्पैन नहीं होगी, है ना। तो ये भी क्या, ये भी सेलेक्ट नहीं होंगे। हाइब्रिडोमा के पास देखो, अब देखो कोई ऐसे सेल जो आपस में फ्यूज हो चुके हैं, तो अब जो प्लाज्मा सेल्स के पास नहीं था वो माइलोमा सेल के पास है, जो माइलोमा सेल के पास नहीं था वो प्लाज्मा सेल के पास है। तो बोलते हैं ना कि कॉम्प्लीमेंट्री चीजें आ गई हैं आपस में, जो उसके पास नहीं है वो तुम्हारे पास है, जो तुम्हारे पास नहीं है वो उसके पास है, है ना। किसी के पास पेन है, मान लो किसी के पास पेंसिल है लेकिन उसके पास इरेजर नहीं है, तुम, तुम दोनों ने बॉन्डिंग बना ली, तो उसने इरेजर दे दिया, आपने पेंसिल दे दिया, दोनों का काम चल रहा है। तो वैसा ही हाइब्रिडोमा सेल्स के साथ है, है ना। हाइब्रिडोमा सेल्स में क्या कि एचजीपीआरटी आ जाएगा, कहाँ से एचजीपीआरटी आ जाएगा बी सेल्स से, बी सेल एचजीपीआरटी दे देंगे इनको। और जो मॉर्टेलिटी की क्वालिटी है, बी मॉर्टेलिटी माइलोमा सेल क्या कंट्रीब्यूट करेंगे, माइलोमा सेल इमॉर्टेलिटी इमॉर्टेलिटी। तो अब इन हाइब्रिडोमा सेल्स के पास आपस में क्या है, एक फ्यूजन हो गया है, एक एसोसिएशन हो गया है, जिससे, जिसकी वजह से माइलोमा अपना क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कौन सी एबिलिटी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, इमॉर्टेलिटी, ठीक। और बी सेल क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, एच जी पी आर टी दे रहे हैं कि भाई चलो न्यूक्लियर, न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस कर लेंगे, और ये बोल रहा है ठीक है तुम न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस करवाओ और मेरा क्या, मैं इमॉर्टल हो जाऊंगा। तो अब जो हाइब्रिडोमा सेल होंगे वो इमॉर्टल होंगे, वो अपनी सर्वाइवल कर पाएंगे, ठीक। तो ये सर्वाइवल समझ में आया, हाइब्रिडोमा सेल का सर्वाइवल कैसे हैट सिलेक्शन मीडिया में कैसे हम सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा हाइब्रिडोमा सेल है और कौन सा नॉन हाइब्रिडोमा सेल है, यानी कि अनफ्यूज प्लाज्मा सेल है या अनफ्यूज माइलोमा सेल है। तो हम देख रहे हैं कि अनफ्यूज प्लाज्मा या बी सेल जो है वो भी सेल डेथ हो जा रही है, अनफ्यूज माइलोमा सेल जो है उनकी भी डेथ हो जा रही है। जो फ्यूज हो रहे हैं जिनमें, जिनमें दोनों की क्वालिटीज हैं, दोनों के जो हैं एच जी पी आर टी है, इमॉर्टेलिटी है, दोनों कंबाइन हो रहे हैं, फ्यूज हो रहे हैं, वो हैट मीडिया में ग्रो कर जाएंगे। अब एक बार हैट मीडिया में ग्रो कर जाएंगे तो ऐसे सेल्स को बार-बार हम क्या करते हैं, कल्चर करते हैं, और उनके कल्चर से ही हम क्या बनाते हैं, वो प्लाज्मा सेल्स जो होंगे वो एंटीबॉडी बनाते रहेंगे और इन इनडेफिनिट टाइम तक ये Monoclonal Antibody क्या है बनाते रहेंगे, ठीक। तो ये समझ में आ गया Monoclonal Antibody. तो हम क्या कर रहे हैं, Monoclonal Antibody में किसी एंटीजन का एक पर्टिकुलर, सपोज एपिटोप एक्स है, है ना, एंटीजन है एपिटोप एक्स के साथ, उसको लेके हम क्या कर रहे हैं, इंट्रोड्यूस करा रहे हैं कि एक माइस में, ताकि वो एंटीसीरा प्रोड्यूस कर सके। तो वो एक पर्टिकुलर एंटीजन जो हमने प्रोवाइड किया है, सपोज अगर हमने जीपी वन ट्वेंटी प्रोवाइड किया है या फिर आ, हीम हीमैग्लूटिनिन प्रोवाइड किया है या फिर जो भी न्यूरामिनिडेज प्रोवाइड किया है, तो वो उसके अगेंस्ट ही क्या करेगा, एंटीबॉडी बनाएगा और एक ही टाइप के एंटीबॉडी बनेंगे, ठीक। अगर हीमैग्लूटिनिन है तो हीमैग्लूटिनिन के अगेंस्ट ही सारे एंटीबॉडी बनेंगे, अगर न्यूरामिनिडेज है तो न्यूरामिनिडेज के अगेंस्ट ही सारे एंटीबॉडी, मतलब कहने का तरीका है कि सारे एंटीबॉडी एक ही तरह के बनेंगे, ठीक। अब जो है ये किससे बनेंगे, प्लाज्मा सेल से बनेंगे, प्लाज्मा सेल्स या बी सेल ही एंटीबॉडी जो है वो बना रहे हैं। अब क्यों, क्योंकि हमको रखना है कि ये कॉन्टिन्यूअसली बहुत सारे एंटीबॉडी बनाए, ठीक। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, बी सेल्स को क्या करते हैं, प्लाज्मा माइलोमा सेल्स के साथ फ्यूज कर देते हैं। तो एक माइलोमा सेल लेते हैं और बी सेल लेते हैं, दोनों का फ्यूजन करते हैं, ठीक। अनफ्यूज्ड प्लाज्मा या अनफ्यूज्ड माइलोमा सेल जो है वो डेड हो जाती हैं, जबकि जो ये हैट मीडिया में जो फ्यूजन होगा, जो हाइब्रिडोमा सेल है वो सरवाइव कर जाती हैं। तो अब ये हाइब्रिडोमा सेल जो हैं वो स्पेसिफिक एंटीबॉडी जो होगा, जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है उसको बल्क में बनाएंगे, जितना ये ग्रो होंगी उतना ही बल्क में ये एंटीबॉडी बनाती जाएंगी, ठीक। तो ये क्लियर हो गया, क्रिस्टल क्लियर नहीं हुआ एसके जी का है, क्रिस्टल क्लियर करवा दूं इसको। अब देखो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज जो होते हैं उनमें फीचर्स क्या होते हैं, ये हाईली स्पेसिफिक होते हैं, हमने बात की हाईली स्पेसिफिक होते हैं, क्यों? क्योंकि हम एक सिंगल एपिटोप के अगेंस्ट ये एंटीबॉडी जनरेट कर रहे हैं ना प्लाज्मा सेल से, एक सिंगल काइंड ऑफ एपिटोप, एक सिंगल एपिटोप जो किसी पैथोजन पे प्रेजेंट है उसके अगेंस्ट ही हम ये सारी एंटीबॉडीज जो हैं वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो क्या होगा कि वो एक ही तरह के एपिटोप को आइडेंटिफाई करेगा, तो मतलब हाईली स्पेसिफिक है वो उसी एपिटोप पे बाइंड करने के लिए। एपिटोप समझते ना, मैंने क्या बताया कि अगर एचआईवी के केस में एपिटोप बताना हो तो उसके स्पाइक प्रोटीन जीपी 120 को हम क्या मान सकते हैं, एक एपिटोप मान सकते हैं। अगर इन्फ्लुएंजा का केस है तो एच और एन उसके क्या हो सकते हैं, एपिटोप हो सकते हैं, है ना, इसी पे तो बाइंड करता है।
तो ये एक पर्टिकुलर एपिटोप के अगेंस्ट क्या होगा, एक एंटीबॉडी बनेगी तो वो हाईली स्पेसिफिक होगी। फिर यूनिफॉर्म होगा, यूनिफॉर्म बोले तो कि सारे जो होंगे वो एक ही तरह के इम्यूनोग्लोबुलिन होंगे, जितने एंटीबॉडी होंगे वो एक ही क्लास के इम्यूनोग्लोबुलिन होंगे। प्योरिटी हाईली प्योर होंगे और इनका, इनकी प्रिडिक्टेबिलिटी, इनको अब यूज किया जा सकता है रिसर्च में, डायग्नोसिस में, थेरेपी में, बहुत सारे काम में यूज किया जाता है। जनरली जो फंक्शन होता है इनका, एक हो सकता है डायग्नोसिस, दूसरा हो सकता है थेरेपेटिक और तीसरा हो सकता है थेरेपेटिक डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट। अब देखते हैं क्या क्या होता है। थेरेपेटिक Monoclonal Antibodies कौन कौन सी हैं, ठीक, थेरेपेटिक Monoclonal एंटीबॉडी कौन कौन सी हैं। तो मैब मैंने बताया था, मैब जो वर्ड है मोनोक्लोनल एंटीबॉडी के लिए यूज हुआ है। तो पहला है रितु सी, रितु सी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, ठीक। तो रितु सी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी ये यूज किया जाता है किसके against, non Hodgkin lymphoma and chronic lymphocytic leukaemia के अगेंस्ट ये as a therapeutic monoclonal antibody use किया जाता है, ठीक। अभी तक इस पे क्वेश्चन तो नहीं आए हैं, बट आपको याद रखना चाहिए कि कौन कौन से मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जो हैं वो हैं और किसके अगेंस्ट जो है काम आते हैं। तो पहला है रितुजान या रितुजी, रितुजी मैप, ठीक। तो रितुजान जो है वो यूज हो रहा है नॉन हॉटकिन लिम्फोमा और क्रोनिक लिम्फोसाइटिक ल्यूकीमिया के अगेंस्ट, ठीक। फिर दूसरा है हर्सेप्टिन, नॉर्मल हम कॉमनली इसको हर्सेप्टिन बोलते हैं, नाम क्या है, ट्रासुजू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, ठीक। ट्रासुजू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी ये किसके अगेंस्ट है, ब्रेस्ट कैंसर के अगेंस्ट है, ठीक। फिर उसके बाद है अदालीमू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, इसको हम नॉर्मली कॉमन लैंग्वेज में हुमीरा बोलते हैं, ठीक। अब ये हुमीरा जो है ये यूज होता है rheumatoid arthritis, psoriasis and Crohn's disease. तो ये जनरली जितने हैं वो ऑटो इम्यून डिजीज हैं, चाहे रूमेटाइड आर्थराइटिस हो, सोराइसिस हो, ये ऑटो इम्यून डिजीज है। तो हुमीरा करके जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है या अदालिमू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, ये किसके अगेंस्ट यूज हो रही है, rheumatoid arthritis, psoriasis and Crohn's disease, ठीक। उसके बाद है पेम्ब्रोलिजुमैब मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, इसको नॉर्मल कॉमन लैंग्वेज में हम ऑप्डिवो या कीट्रूडा भी बोलते हैं। अब ये किसके अगेंस्ट यूज होती है, ये कैंसर इम्यूनोथेरेपी, कैंसर इम्यूनोथेरेपी में काम आती है, कैंसर के अगेंस्ट यूज होती है, ठीक। इसके बाद है बेवासीजू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी या एवास्टिन, कॉमनली हम इसको बोलते हैं एवास्टिन, ठीक।
एवेस्टिन बोलते हैं। ये एवेस्टिन जो है ये वास्कुलर एंडोथीलियल ग्रोथ फैक्टर को इनहिबिट करने में काम आती है और ये इनको इनहिबिट करने से क्या फायदा मिलता है, कैंसर सेल की थेरेपी होती है, तो कैंसर को ट्रीट करने में काम आता है। क्या नाम है, एवेस्टिन। नाम अजीब है पर मन होगा तो याद करना, नहीं मन होगा मत याद करना। अभी तक क्वेश्चन तो नहीं आया, बट हाँ याद करने में इतना भी मुश्किल नहीं है। मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, मैब वर्ड इन सब में कॉमन मिल रहा है, मैब को हटा दो। फिर उसके बाद रितु, त्रास्तु, अदाली, पेम्ब्रो, वेवी, इतना करके याद कर लो, पांच ही हैं, ठीक। थेरेपेटिक जो है पांच है, तो रितु वाला तो याद ही हो गया आप लोगों को, रितु सान, रितु सी, कुछ भी याद कर लो। दूसरा है ट्रस्ट, ट्रस्ट करके याद कर लो, ट्रस्ट उजू, उजू मत याद कर लो, अगर ऐसे डिफिकल्टी हो रही है तो जो वर्ड आपको याद हो जा रहा है वो उतना याद कर लो, तो आपको एग्जाम में तो ऑप्शन आएंगे ही, तो आप ऑप्शन मतलब वर्ड से ट्रिक करके तो बता ही सकते हो ना। अब ट्रासुजू है तो ट्रस्ट याद कर लो, रितु सी है तो रितु याद कर लो, रितु ट्रस्ट, इतना याद हो जाएगा तो आप आराम से ट्रिक कर लोगे। अब जैसे हुमीरा में है अदालीमू, तो अदालीमू याद करना इतना मुश्किल नहीं है। फिर कुछ और थेरेपेटिक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है ओमालीजुमुमाब, ठीक। तो ये क्या है ओमालीजू, ये भी एलर्जी एस्थमा को ट्रीट करने काम आता है। ये किसको टारगेट करता है, ये इम्यूनोग्लोबुलिन ई को टारगेट करता है, ठीक। तो ओमालीजुमुआब जो है, ओमालीजू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, ये किसके अगेंस्ट है, एस्थमा के अगेंस्ट काम आता है। फिर इसके बाद डेनोसू है, डेनोसू जो है ये ऑस्टियोपोरोसिस के लिए काम आता है, ऑस्टियोपोरोसिस के ट्रीटमेंट काम आता है। फिर पेल्विजू है, पेल्विजू जो है ये रेस्पिरेटरी सिंटीशियल वायरस आरएसवी के इन्फेक्शन को इनहिबिट रोकने के लिए जो है ये काम आता है, ठीक। क्या बात है अलीशा, रितु ट्रस्ट करे अदा पे बेवजह। अब पहला तो हो गया थेरेपेटिक यूज, अब हम बात करेंगे कोई डायग्नोसिस यूज के लिए। तो डायग्नोस्टिक यूज में ये ब्रेस्ट कैंसर के डायग्नोसिस में काम आता है, उसको बोलेंगे हम H E R two testing. H I V rapid test जो है वो भी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का ही है और ये एच आई वी को डिटेक्ट करने में काम आता है। फिर इसके अलावा इन्फ्लुएंजा डायग्नोसिस है, ठीक। तो ये डायग्नोसिस में काम आते हैं। ये डायग्नोसिस वाला पार्ट तो इजी है ना आपको। एच ई आर टू टेस्टिंग किसके against, breast cancer. H I V rapid test नाम में ही है, इन्फ्लुएंजा डायग्नोसिस नाम में ही आपको पता चल रहा है, तो डायग्नोसिस का ये हो गया।
अब Monoclonal Antibodies का यूज रिसर्च में भी होता है। तो रिसर्च में क्या यूज होता है? रिसर्च में एंटी बीटा एक्टिन एंटीबॉडीज जो होते हैं वो western blotting and immunofluorescence studies के लिए काम आते हैं। फिर सीडी एंटीबॉडीज जो होते हैं ये किसके लिए काम आते हैं? इम्यूनोफिनोटाइपिंग के काम आते हैं। जीएफपी एंटीबॉडीज जो होते हैं वो नाम में ही है जीएफपी, ग्रीन फ्लोरेसेंट प्रोटीन जो है उनके लिए ये काम आएंगे। तो ये कुछ रिसर्च यूजेस हो गए। तो आपने देखा कि Monoclonal Antibodies के तीन यूजेस हैं, एक थेरेपेटिक है, डायग्नोसिस है, और तीसरा क्या है, रिसर्च में है। थेरेपेटिक वाला जो है वो याद करना थोड़ा मुश्किल है, पर अभी आयशा ने एक बढ़िया सा ट्रिक बता दिया तो अच्छा है, याद कर सकते हो। अब इनका प्यूरिफिकेशन, Monoclonal Antibodies तो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं लैब में, तो इनका प्यूरिफिकेशन भी करते हैं, है ना। कंटामिनेंट्स हो सकते हैं इसमें, किस किस तरह के कंटामिनेंट्स हो सकते हैं, कुछ ग्रोथ फैक्टर्स हो सकते हैं, हार्मोन्स हो सकते हैं, ट्रांसफरिन हो सकते हैं, इसके अलावा external contaminations like virus, bacteria, endotoxin सब कुछ प्रेजेंट हो सकते हैं। तो इन कंटामिनेंट्स से प्यूरिफाई कैसे करते हैं Monoclonal एंटीबॉडी को? तो ये मेथड्स होते हैं, फिल्ट्रेशन यूज कर सकते हैं, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन यूज कर सकते हैं, क्रोमेटोग्राफी, और क्रोमेटोग्राफी में भी स्पेसिफिकली हम बोलें तो आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी जो है वो यूज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये एंटीबॉडी जो होते हैं प्रोटीन ही होते हैं, ठीक। अब हम बात करेंगे रिकॉम्बिनेंट Monoclonal Antibodies की, ठीक। रिकॉम्बिनेंट Monoclonal Antibodies की बात करेंगे तो पहले हम बात करते हैं नॉर्मल Monoclonal एंटीबॉडी की। नॉर्मल Monoclonal एंटीबॉडी केस में क्या होता है कि हम एक पर्टिकुलर एपिटोप या एंटीजन जो है वो इंजेक्ट करते हैं माउस में, इंजेक्ट करते हैं, फिर उसके स्प्लीन से जो है निकालते हैं बी सेल, ये सेल और माइलोमा सेल लेके फिर हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी यूज करते हैं। नॉर्मल Monoclonal एंटीबॉडी जो है वो इस तरह से प्रोड्यूस होती है, ठीक। अब क्या होता है रिकॉम्बिनेंट Monoclonal Antibodies में कि एक बार आप इस स्टेज पे पहुंच गए, हाइब्रिडोमा वाले स्टेज पे पहुंच गए, आपने हाइब्रिडोमा सेल्स बना ली, ठीक। हाइब्रिडोमा सेल्स बनाने के बाद क्या बनेगा? Monoclonal एंटीबॉडी बनेगा ऑब्वियसली। अब Monoclonal एंटीबॉडी क्या है? एक तरह से प्रोटीन सीक्वेंस, प्रोटीन ही तो है, एंटीबॉडी क्या है? प्रोटीन ही है। अब क्या कि इसकी सीक्वेंसिंग करते हैं हम, ठीक।
सीक्वेंसिंग करेंगे। ये क्या है, प्रोटीन है। तो अब इसके लिए हम पहले प्रोटीन को सीक्वेंस करेंगे कि क्या प्रोटीन कोड्स हैं इनके, ठीक, प्रोटीन के क्या कोड्स हैं, क्या जो हैं, कौन कौन से अमाइनो एसिड सीक्वेंस इनमें प्रेजेंट है, क्योंकि प्रोटीन क्या है, अमाइनो एसिड की चेन ही तो है, तो अमाइनो एसिड के सीक्वेंस की रीडिंग करेंगे। फिर वो अमाइनो एसिड किस एमआरएनए से कोड हो रहे हैं तो वो देखेंगे। फिर उस एमआरएनए को कौन सा डीएनए बना सकता है वो देखेंगे, ठीक है। तो कौन से डीएनए सीक्वेंस, तो अल्टीमेटली हम आ जाते हैं डीएनए सीक्वेंस पे कि कौन से पहले मोनोक्लोनल एंटीबॉडी प्रोड्यूस हुई, फिर मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की प्रोटीन सीक्वेंसिंग करेंगे, फिर उस प्रोटीन के लिए पर्टिकुलरली हम क्या डिजाइन करेंगे, डीएनए डिजाइन करेंगे, आर्टिफिशियल डीएनए डिजाइन करेंगे, ताकि वो डीएनए क्या कर सके, उन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को एक्सप्रेस कर सके, ठीक। तो अब एक बार डीएनए डिजाइन हो गया तो उसको क्या करते हैं हम, किसी एक्सप्रेशन वेक्टर से लाइगेट कर देते हैं। एक्सप्रेशन वेक्टर में लाइगेट हो जाता है, फिर उसके बाद उसको किसी होस्ट सेल में क्लोन करते हैं और उसको एक्सप्रेस करते हैं। तो जितना ज्यादा जीन एक्सप्रेस होगा, जितना ज्यादा ये डीएनए एक्सप्रेस होगा, उतना ज्यादा क्या बनेगा, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनेगी। तो ये तरीका होता है रिकॉम्बिनेंट मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बनाने का। समझ में आया? ये समझ में आ गया आपको रिकॉम्बिनेंट मोनोक्लोनल एंटीबॉडी? अब देखो क्या होता है, मोनोक्लोनल में हम क्या करते हैं, हाइब्रिडोमा सेल्स को रेगुलर कल्चर करके क्या करते हैं, एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं। हाइब्रिडोमा सेल रेगुलर एंटीबॉडीज बनाती हैं। लेकिन रिकॉम्बिनेंट में क्या है कि एक बार हमने हाइब्रिडोमा से मोनोक्लोनल एंटीबॉडी लिया, उसको सीक्वेंस किया, उसके लिए आर्टिफिशियल डीएनए डिजाइन किया, तो अब इसको हम किसी प्लाज्मिड वेक्टर में या फिर एक्सप्रेशन वेक्टर में लाइगेट करके इसको होस्ट सेल में कई बार क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक। किसी बैक्टीरिया या किसी होस्ट सेल में इसको डाल के इंडेफिनेट टाइम हम किसी बायोरिएक्टर में इसको प्रोड्यूस कर सकते हैं।